भीष्म पितामह सूर्य उत्तरायण हुए और भगवान सूर्य सूर्य उत्तरायण हुए और भीष्म पितामह का शरीर पूरा हुआ, उनकी अंतरात्मा भगवान के चरणों में समाई और उनकी परम गति हुई। भगवान द्वारिका जाते हैं, पूरी लीला करके परीक्षित को दर्शन देने आए, परमधाम को भगवान गए। एक सौ पच्चीस वर्ष की लीला पूरी करके भगवान परमधाम को गए। फिर परीक्षित जी का जन्म हुआ, पांचों पांडव स्वर्गारोहण के लिए निकल गए। भगवान के जाते ही कलयुग में पहले राजा हुए परीक्षित जी, जिन्होंने एक दिन अपने नगर का भ्रमण किया और ये देखना चाहा कि मेरे राज्य में कितना धर्म है और कितने मात्रा में अधर्म है। तो इन्होंने देखा कि एक काला सा आदमी गाय को मार रहा है। तो पूछा तुम कौन हो? बोला मेरा नाम कलयुग है। कलयुग ना, कलयुग के चार ऑफिस हैं, पांच टोटल। कलयुग के पांच Head Office हैं। कहां कहां रहता है कलयुग? जुआ। कलयुग का मुख्य Head Office क्या है? जुआ, द्यूतम, जहां जुआ, शराब, पानम, द्यूतम पानम, जहां जुआ वो कलयुग का Head Office, शराब कलयुग का सेकंड दूसरा Head Office, स्त्रिया, द्यूतम पानम स्त्रिया मतलब चरित्रहीनता, स्त्री पर स्त्री पर पुरुष। चौथा मांस, अंडा, मुर्गी, मछली आप खाते होंगे, आप में से कुछ आप लोग खाते हैं अंडा मछली? भैया आप खाते हो अंडा मुर्गी मछली बकरा बकरी आप खाते हैं? पीछे वाले भैया खाते हो अंडा वगैरह मछली वगैरह मुर्गी आप खाते हो भैया? ये दादाजी के बगल में सफेद शर्ट वाले भैया बैठे हैं, आपसे पूछ रहे हैं खाते हो अंडा मछली? नहीं, ठीक है। अरे दादाजी आप खाते हो मछली वगैरह?
आपसे पूछ रहे हैं, आपसे खाते हो? नहीं नहीं, ठीक है। कलियुग का पहला स्थान जुआ। आप में से जुआ खेलता है कोई? जुआ, ताश, पत्ते, लूडो? नहीं। आजकल तो क्रिकेट में भी जुआ होता है, हर जगह आजकल जुआ होता है, इसलिए जुआ नहीं खेलना वरना सर्वनाश होगा। आप खेलते हैं जुआ, ताश मास? आप तो खेलते हैं नहीं? कोई कह रहा था कि आप खेलते हैं, सही? कभी कभी तो खेलते हैं आप, है ना? तो कह रहे हैं कि आप जितने यहां बैठे हो ना, सबके बारे में हमें पता है। जुआ बिल्कुल मत खेलना, यदि खेलते हो तो बंद। दुर्योधन ने जुआ खेला था, सर्वनाश हुआ। पांडवों ने जुआ खेला, बारह साल का वनवास, भरी सभा में पत्नी दाव पर लग गई जुआ के कारण। तुम ना खेलना वरना सर्वनाश ही है। और कोई कलयुग बैठता ना खोपड़ी में। पानम, शराब पीते हैं आप में से कोई? अब ना पीना शराब। आप पीते हो शराब? द्यूतम पानम स्त्रिया, पराई स्त्री और पराए पुरुष से बच के रहना, वरना रावण का सर्वनाश हो गया पराई स्त्री के चक्कर में। बोलो हाँ। यदि तुम पड़े हो किसी के चक्कर में तो दूर रहना वरना सर्वनाश होगा। कोई पड़ा तो नहीं है? द्यूतम पानम स्त्रियः। और सूना, सूना मतलब मांस, मांस मांस नहीं। और पांचवा है चोरी, बेईमानी, भ्रष्टाचार से कमाया हुआ धन। चोरी करते हो आप लोग? बेईमानी करते हो, भ्रष्टाचार करते हो? मत करना, बेईमानी से कमाया धन सर्वनाश कराएगा। ईमानदारी से कमाओ, दो पैसे कम कमाओ पर ईमानदारी से कमाओ, दो रोटी कम खाओ ईमानदारी की खाओ। बेईमानी से कमाओगे सर्वनाश हो जाएगा।